आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीजो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ Download now विर्वन तो कैसे है आप लोग? आज कामारा question है Name the components labeled as A, B, C, D and E ये components है, ये circuit है इसमें से components बताने है अपनको आपको, components से जादा important है इनका काम क्या है? तो देखो A है, उसका नाम है voltmeter ये करता है, ये measure करता है potential difference को potential difference को measure करता है किसी भी points के बीच में तो जैसे ये दो point है ना इनके बीच में क्या potential difference रहेगा क्या voltage है ने वाला है इन दो की बीच में ये कौन measure करेगा, ये voltmeter measure करेगा B क्या है? B है अपना resistance resistance क्या करता है? वो ही current को oppose करने में काम आता है तो इसका काम होता है oppose करना किसको? current को है ना? C का क्या resistance हो बहुत use आने वाला है, wires में resistance होता है, resistance बहुत use आता है C है अपना emitter जैसे कि voltmeter potential difference को measure करता है, वैसे ही measure किसको करता है? ये measure करता है current को, कि circuit में कितना current बहर है? कितना current है है ना? D है वो है अपना closed या open की है ना? अब इस diagram के according क्या है ये? देखो इस diagram के according ये open तो हम tick कर देंगे यहाँ पर open को पर इसका close भी हो सकता है इसको open कर देंगे तो close हो जाएगा तो इसका काम होता है ये open या फिर close करता है circuit को circuit को open close करने में help करता है कि जिसके कारण circuit close होगा या circuit open होगा flow of current possible होगा या निहोगा वो आ सब देखता है इस he E का काम होता है इस अपने पार cell अब 실ilण का काम क्यों होता है हो लिमोट में क्या काम करता है अपने cells क्या क्याकाम क्रते बैटरी Hill क्याट क्या कॉश्वाइड करवाती है तो इस होता है power source है जो power source provide कर आती है जिसके कारण जो circuit है वो मतलब एक active state में आ पाता है तो power source provide करवाने का काम होता है Thank you guys